सब्सक्राइब करें हिंदी न्यूस चैनल को और सबसे पहले न्यूस पाने के लिए घंटे को जरूर दबाए बस खतम होने वाला है टाटा की इस बेयत चश्टी कार का इंतिजार जानिये कब होगी लॉंच ताटा मोटर्स की अल्ट्रोस कार कमपनी बहु प्रिये मौडल में से एक है जिसका इंतजार भारतिये बजार में काफी लंबे समय से किया जा रहा है ये कार इस साल यानि की 2019 में भारत में लॉंच होने वाली थी दिवाली पर लेकिन ताटा मोटर्स ने इस कार के लॉंच को थोड़ा आगे डेट कर दिया है अब ये दिवाली के बाद नए साल पर या नए साल से पहले लॉंच हो जाएगी ये कार एक प्रीमिम हेजवेक कार में से एक है जिसकी सबसे बड़ी खासवाथ इसके शांदार लुक है एकस्टीरियर से ये कार भेहत मॉडर नजर आती है कार के एकस्टीरियर में भेहत शांदार डिजाइन वाले अलॉई विल्स स्टाइलिश LED डियारेल्स प्रोजेक्टर, हेडलाइट और खुबसूरत गेल देखने को मिलेंगे इसके साथ इस कार का एकस्टीरियर डूल टोन पेंट स्कीम से भी लेस होगा वही बात करें कार के इंटीरियर की तो इसमें 8 इंच के टस्कीम इंफोटेमेंट सिस्टम देखने को मिलेंगे जिसमें Android Auto और Apple CarPlay की सुविदा मौजूद होगी कार का इंटीरियर ओल ब्लैक होगा और इसके डैशबूर्ट पर उच गुपता वाले मैटीरियल का इस्तुमाल देखने को मिलेगा इंचन इसमें आपको इंचन स्टार्ट स्टॉप, क्लेस एंट्री, आटोमेटिक क्लैमेट कंट्रोल, रियर एरेंट कंडिशनर वेंट जैसे शांदर फीचर्स इस कारी के इंटीरियर में आपको देखने के लिए मिल जाएंगे भारत में एकार तिन इंजन विकल्ब के साथ लॉंच होगी पहला इंजन 1.2 लिटर का पैट्रोल इंजन होगा जो 80 बेच्प का पावर प्रदान करेगा दूसरा इंजन 1.2 लिटर टर्बो पैट्रोल इंजन होगा जो 102 बेच्प का पावर प्रदान करेगा वही तीसरा इंजन विकल 1.5 लिटर का डीजल इंजन होगा जो 90 BHP की ताकत प्रदान कर पाने में शक्षम होगा 5 स्पीड और 6 स्पीड मैनियूल के साथ ये कार M3 ट्रांसमिशन के विकल्प के साथ भी भारत में लॉंच की जाएगी बारत में इस कार की कीमत 4-8 लाक रुबे के बीच होने की उमीद है लॉंच होने के बाद इसका सीधा मुकाबला मुखे रूप से मारुती सुजुकी बलीनो, तोयोटा ग्लेंजा, हिनिंडाई की I20 और हॉंडा जैसे होगा तो यह कार आपको कैसी लगी दोस्तों अपनी रहे हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए इस वीडियो को लाइक करें बिना मजजाना दोस्तों आपका एक लाइक चैनल को बहुत सब्सक्राइब करता है तब तके लिए धन्यवाद दोस्तों